Well so good morning, good afternoon, good evening to all of you. कैसे दोस्तों आप सभी लोग? आई होप आप बहुत अच्छे होंगे, मैं भी बहुत अच्छा हूँ। तो चलिए आज के सेशन की शुरुआत करते हैं एक पॉजिटिव एनर्जी के साथ। लंबी सांस लो और कहो, जो भी हुआ अच्छा हुआ, जो भी होगा बहुत अच्छा होगा, आए हम कुछ अच्छा करने। तो चलिए दोस्तों, ये chapter wise chart revision for CA CMA final. यहाँ पे आज हम टॉपिक देखने वाले हैं refund two. Are you ready? Yes, बोलिए। चलिए, तो कल के सेशन में हमने रिफंड वन का पूरा कंप्लीट प्रोसीजर देख लिया था और उसके बाद में स्पेशली ओके एक्सपोर्ट होता है और ऑप्शन टू में एक्सपोर्ट होता है, तो वो सिचुएशन में आईजीएसटी की रिफंड की प्रोसीजर हमने देख ली थी। ये प्रोसीजरल पार्ट है। नाउ नेक्स्ट एक कॉन्सेप्ट देखा था डीम एक्सपोर्ट वाला। हाँ, तो एग्जाम के हिसाब से डीम एक्सपोर्ट वाला एक कॉन्सेप्ट जो है ये इंपॉर्टेंट है, पढ़ के जाइएगा। नेक्स्ट आते हैं मर्चेंट एक्सपोर्टर। ये मर्चेंट एक्सपोर्टर जिसे पेनल्टीमेट सप्लाई भी कहते हैं, या okay export through merchant exporter जिसको रूल 89(4)(b कहा जाता है। 89(4)(a जो है वो डीम एक्सपोर्ट कहा जाता है और रूल 89(4)(b ये सप्लाई थ्रू मर्चेंट एक्सपोर्टर कहा जाता है। अगर आप डीम एक्सपोर्ट देखते हो तो डीम एक्सपोर्ट में मैंने क्या पढ़ाया आपको? डीम एक्सपोर्ट में मैंने ये पढ़ाया कि इंडिया का कोई मैन्युफैक्चरर ऐसे नोटिफाइड पर्सन को सप्लाई कर रहा है जो एडवांस ऑथराइजेशन एपीसीजी स्कीम या वो एक्सपोर्ट ओरिएंटेड यूनिट है या bank supply of gold by bank या पीएसयू हो गए, इनके इनको सप्लाई कर रहा है, तो ये डीम एक्सपोर्ट माना जाएगा और इसके रिफंड आइदर सप्लायर या रिसिपिएंट दोनों में से मिलेंगे। लेकिन इंपॉर्टेंट पार्ट अब ये समझ लो कि एक और टाइप का एक्सपोर्ट है मर्चेंट एक्सपोर्टर। अगर कोई सप्लायर है और वो सप्लायर डायरेक्ट एक्सपोर्ट नहीं कर रहा है, लेकिन वो ऐसे एक्सपोर्टर को दे रहा है जो नोटिफाइड नहीं है, नॉर्मल एक्सपोर्टर है, मर्चेंट एक्सपोर्टर है, और ये मर्चेंट एक्सपोर्टर नॉर्मल है, नोटिफाइड नहीं है, और वो आगे एक्सपोर्ट कर रहा है, तो वो सिचुएशन में ये जो सप्लायर है जो मर्चेंट एक्सपोर्टर को एक्सपोर्ट कर रहा है, यहाँ पे इसको कुछ बेनिफिट्स यहाँ पे दिए, ओके, मर्चेंट एक्सपोर्टर के थ्रू। तो अब ये दोनों में क्या डिफरेंस है? डीम एक्सपोर्ट में ये जो रिसिपिएंट है जिसको हम सप्लाई कर रहे हैं वो नोटिफाइड पर्सन है, और ये केस में ये नोटिफाइड वगैरह नहीं है, ये एक्सपोर्टर है, और ये एक्सपोर्टर जो है ओके ये एक्सपोर्ट करना चाहता है तो ये नो डाउट अपने जुरिडिक्शनल ऑफिसर से परमिशन लेगा कि मुझे डोमेस्टिक मार्केट से माल खरीदना है। अब गवर्नमेंट ने यहाँ स्कीम क्या दी है मर्चेंट एक्सपोर्टर के केस में? मर्चेंट एक्सपोर्टर के केस में गवर्नमेंट ने स्कीम ये दी है कि अगर कोई सप्लायर ये मर्चेंट एक्सपोर्टर को सप्लाई कर रहा है जो गुड्स यूज करेगा for the purpose of export, तो ये सिचुएशन में ये सप्लायर जब सप्लाई की जो वैल्यू होगी, इनवॉइस वैल्यू होगी, उसके ऊपर जीएसटी लगाएगा।
और <clears throat> जीएसटी फुल रेट से नहीं लगाएगा, एक स्मॉल परसेंटेज ऑफ रेट से जीएसटी लगाएगा। यहाँ पे जैसे ओके, यहाँ पे 0.01%, तो यहाँ पे जो जीएसटी लगाया जाएगा यानी सी जीएसटी 0.05 और एस जीएसटी 0.05%। ओके, तो इस तरह से इतना जस्ट अमाउंट का जीएसटी लगाया जाएगा। और ये जो जीएसटी है यहाँ पे 0.1% यहाँ पे तो 0.1% यहाँ पे जीएसटी लगाया जाएगा। तो ये जो जीएसटी लगाया जाएगा एक नॉमिनल जीएसटी लगा के बहुत ही कम, यानी 0.05 सी जीएसटी 0.05 एस जीएसटी ये लगा के मर्चेंट एक्सपोर्टर को दे दिया जाएगा। मर्चेंट एक्सपोर्टर बाद में ये जो नॉमिनल अमाउंट का जीएसटी है वो इसका रिफंड क्लेम कर लेगा। तो यहाँ रिफंड जो है सिर्फ मर्चेंट एक्सपोर्टर को मिलेगा, वो भी टैक्स लगने के बाद। नाउ वेरी इंपॉर्टेंट, सर फिर लगाए क्यों, एग्जाम दे देते? नहीं बेटा, अगर ये सप्लायर को एग्जम्पशन मिल जाता जो मर्चेंट एक्सपोर्टर को सप्लाई कर रहा है, जो आगे एक्सपोर्ट करने वाला है अंडर बॉन्ड और एलयूटी, ये बहुत इंपॉर्टेंट है कि आगे एक्सपोर्ट करना चाहिए अंडर बॉन्ड या एलयूटी, तो अगर इसको एग्जम्पशन दे दिया जाता तो इसको क्रेडिट नहीं मिलते। ये सप्लायर को गवर्नमेंट को क्रेडिट देना है, ये सप्लायर को क्रेडिट देना है तो इसको टैक्सेबल में रखना जरूरी था, और इसको टैक्सेबल में रखना जरूरी है मतलब कुछ तो टैक्स उसके ऊपर होना चाहिए, इसलिए बहुत ही नॉमिनल टैक्स लगा दिया और वो यहाँ पे टैक्स लगा के जाएगा और मर्चेंट एक्सपोर्टर को रिफंड मिल जाएगा। तो दोनों का काम हो गया। दूसरी बात, क्या सप्लायर जो इनपुट यूज करेगा ऐसे गुड्स में, क्या उसको आईटीसी मिल जाएगी? हाँ, आईटीसी भी मिल जाएंगे। और दूसरी बात, इसको इन्वर्टेड टैक्स स्ट्रक्चर में, ये जो सप्लायर है ओके, इसको इन्वर्टेड टैक्स स्ट्रक्चर में इसका रिफंड भी मिल जाएगा। इन्वर्टेड क्यों हुआ? क्योंकि उसने 18% का रॉ मटेरियल खरीदा होगा, समझ लो, तो 18% का रॉ मटेरियल खरीदा और उसका output tax just small percentage 0.1% में ओके जा रहा है, तो इतने स्मॉल परसेंटेज में जा रहा है उसका, तो उसका तो आईटीसी एक्यूमुलेट होगा। तो supplier can claim a refund of accumulated ITC under the inverted tax structure, वो क्लेम कर सकता है और यहाँ मर्चेंट एक्सपोर्टर रिफंड क्लेम कर लेगा। तो चलिए दोस्तों, ये बहुत ही सिंपल प्रोसीजर मैंने एक्सप्लेन की। कॉन्सेप्ट क्या है? कॉन्सेप्ट है कि यहाँ पे आईजीएसटी होगा तो 0.1% और इंट्रास्टेट सप्लाई होगा तो 0.05%, एसजीएसटी 0.005% और interstate intrastate supply supply of taxable goods by registered supplier to registered recipient for export. हाँ, मतलब इंडिया का कोई भी रजिस्टर्ड सप्लायर जो रिसिपिएंट एक्सपोर्ट करने वाला है, जरूरी नहीं कि वो नोटिफाइड होना चाहिए, तो उसको वो एक्सपोर्ट कर सकता है। The excess tax has been exempted by CG government. Excess tax का मतलब इतना ही टैक्स लगेगा, दैट इज 0.1%, इसके ऊपर का टैक्स एग्जम्प्ट हो जाएगा। कंडीशंस क्या है? कंडीशन है कि register supplier supply the goods to register recipient, on a tax invoice. ये जो सप्लाई होना चाहिए ये टैक्स इनवॉइस में होना चाहिए। ओके, जीएसटी उसके ऊपर लगना चाहिए। एमी, एमी मतलब मर्चेंट एक्सपोर्टर, यानी इसको हम एमी बोलेंगे जो गुड्स ले रहा है। Merchant exporter shall export to goods within 90 days from the date of issue of tax invoice by registered supplier. यानी इसने जिस ये, ये जो इनवॉइस की डेट है, इस इनवॉइस की डेट से 90 डेज के अंदर इसने एक्सपोर्ट कर देना चाहिए, उसका कंसाइनमेंट 90 डेज में एक्सपोर्ट कर देना चाहिए। उसके बाद में ME, ME shall indicate GST of the supplier and tax invoice number on shipping bill और bill of export. ME जब एक्सपोर्ट करेगा तो एक्सपोर्ट करते वक्त शिपिंग बिल बनाएगा, तो इस शिपिंग बिल में ओके कौन से सप्लायर से उसने खरीदा था, इस सप्लायर का इनवॉइस नंबर यहाँ पे डिक्लेयर करेगा और इस सप्लायर का जीएसटी भी यहाँ डिक्लेयर करेगा शिपिंग बिल में। Very good. उसके बाद में next, ME must register with export promotional council और रिकॉग्नाइज कमोडिटी बोर्ड। एमई जो है, हाँ इतनी रिक्वायरमेंट है कि, अ, एमई जो है एक अच्छा खासा बड़ा एक्सपोर्टर होना चाहिए जो एक्सपोर्ट प्रमोशनल काउंसिल में या रिकॉग्नाइज कमोडिटी बोर्ड में उसका कहीं रजिस्ट्रेशन चाहिए। Copy of purchase order to jurisdictional officer of the supplier. हाँ, अब ये जो है, ये जो भी परचेस करेगा सप्लायर का जुरिडिक्शनल ऑफिसर जो होगा, जुरिडिक्शनल ऑफिसर जो होगा, तो इससे परचेस ऑर्डर आई है, ऐसे बंदे से परचेस ऑर्डर आई है जो एक्सपोर्ट करने वाला है, उसकी कॉपी सबमिट करनी पड़ेगी ऑफिसर को कि देखो भाई मुझे ऐसे बंदे से ऑर्डर जो एक्सपोर्ट करने वाला है, मुझे ये कम रेट वाला टैक्स लेने दो, तो उसकी परचेस ऑर्डर जुरिडिक्शनल ऑफिसर को दिखानी पड़ेगी। Proof of export to be given to the supplier, to supplier and his jurisdictional officer. तो प्रूफ ऑफ एक्सपोर्ट, एक्सपोर्ट होने के बाद इसकी शिपिंग बिल की एक कॉपी ये जुरिडिक्शनल ऑफिसर को देनी पड़ेगी। ओके, तो ये जुरिडिक्शनल ऑफिसर को एक कॉपी देनी पड़ेगी और एक कॉपी इसको भेजनी पड़ेगी, ऐसी दो कॉपी होगी। क्यों? तो क्यों रीजन ये है कि इसका जब ऑडिट होगा और इसका रेट कम दिखेगा तो ऑडिटर जरूर पूछेगा या कोई भी ऑफिसर जरूर पूछेगा कम रेट क्यों लगाया। तो इसके पास उसका प्रूफ होना चाहिए कि भाई सामने वाले ने एक्सपोर्ट किया, सुनना, सामने वाले ने एक्सपोर्ट किया और वो एक्सपोर्ट का डॉक्यूमेंट मेरे पास है और मैंने एक्सपोर्ट के लिए भेजा था और मैंने ऑफिसर की परमिशन ली, तो उसका प्रूफ डॉक्यूमेंट देना पड़ेगा। Full rate applicable if goods not exported within 90 days from the date of invoice. अगर इस सप्लायर ने 90 डेज में एक्सपोर्ट नहीं किया, यानी मर्चेंट एक्सपोर्टर ने 90 डेज में एक्सपोर्ट नहीं किया, तो सप्लायर को, सप्लायर को जीएसटी फुल रेट से देना पड़ेगा, डिफरेंशियल अमाउंट से नहीं देना पड़ेगा। तो हाँ, इसकी गलती इस पर भारी पड़ सकती है। चलिए, तो हमने ये देखा रिगार्डिंग टू यहाँ पे मर्चेंट एक्सपोर्टर से रिलेटेड। तो maximum time limit for application of refund, application of refund, refund maximum कितने टाइम लिमिट में, अ, क्लेम होगा, तो 2 years from the relevant date. ये केस में रिलेवेंट डेट क्या है, तो date of receipt of goods, यानी जिस दिन ओके गुड्स इसे रिसीव हो जाएगा मर्चेंट एक्सपोर्टर, क्योंकि मर्चेंट एक्सपोर्टर इसका रिफंड क्लेम करेगा, जो भी नॉमिनल टैक्स लग गया इसका रिफंड क्लेम करेगा, तो जिस दिन इसको गुड्स रिसीव हो जाएगा वहां से 2 साल के अंदर वो क्लेम करेगा। डॉक्ट्रिन ऑफ अनजस्ट एनरिचमेंट नहीं अप्लीकेबल होगा, डायरेक्ट रिफंड है।
फॉर्म आर एफ डी 01 रहेगा। अमाउंट ऑफ रिफंड जितना टैक्स दिया 0.05%, 0.05% या आईजीएसटी होगा तो 0.1%। और डॉक्यूमेंट्स एंड कंडीशंस, तो कंडीशंस तो मैंने आपको बता दी, और कौन-कौन से डॉक्यूमेंट्स कैसे सबमिट करने हैं ये भी मैंने आपको बता दिया। तो डॉक्यूमेंट और कंडीशंस तो यहाँ पे दिया हुआ है। सर्कुलर नंबर एक है, supplier supplies the goods at concessional rate, eligible to take ITC on concessional tax so paid and refund on account of inverted tax structure. ये तो मैं आपको पढ़ा चुका हूँ। जो सप्लायर ये कंसेशनल रेट पे दे रहा है वो इन्वर्टेड टैक्स स्ट्रक्चर में रिफंड क्लेम कर सकता है। और एक्सपोर्ट ओनली अंडर एलयूटी और bond and not on payment of IGST. मतलब ये एक्सपोर्ट जो होना चाहिए आगे मर्चेंट एक्सपोर्टर से, ये बॉन्ड या एलयूटी में होना चाहिए, अंडर ऑप्शन 1 ही होना चाहिए, नॉट अंडर ऑप्शन 2, ऑप्शन 1 में ही होना चाहिए। आई होप आपको ये बात समझ में आई होगी। <coughs> चलिए, तो ये सारे मर्चेंट एक्सपोर्टर के पॉइंट्स मैंने कवर कर लिए। दूसरा, supply, supply of goods to SEZ और डेवलपर ऑफ एसईजेड। तो यस, एसईजेड को अगर आप सप्लाई कर रहे हो तो एसईजेड के केस में अप्रूव्ड ऑपरेशन के लिए होना चाहिए। नो डाउट प्रोसीजर 1 पर ही आपका रिफंड क्लेम फाइल होगा। तो 2 years from relevant date, and relevant date कब से, due date of furnishing return under section 39 in respect of such supplies. अगर आप एसईजेड को सप्लाई कर रहे हो तो ये इंपॉर्टेंट है, अमेंडमेंट है। आप एसईजेड को सप्लाई कर रहे हो और ऑथराइज ऑपरेशन के लिए सप्लाई कर रहे हो, आई रिपीट, प्रोसीजर तो सेम रहेगी रिफंड की, पर ऑथराइज ऑपरेशन के लिए सप्लाई कर रहे हो, यहाँ लिख देना for authorise operation, for authorise operations के लिए सप्लाई कर रहे हो, तो वो सिचुएशन में आपको जो है यहाँ पे 2 साल के अंदर ऑथराइज ऑपरेशन के लिए सप्लाई कर रहे हो तो आपको यहाँ पे 2 साल के अंदर रिफंड मिलेगा। 2 साल कहाँ से? तो 2 साल, okay, the due date for furnishing the return under section 39 in respect of such supplies. मतलब सप्लायर जो मंथ में एसईजेड को सप्लाई किया उस मंथ का जो रिटर्न का ड्यू डेट होगा वहां से। Okay, doctrine applicable in certain cases, मतलब, मतलब अगर इसने बर्डन पास ऑन कर दिया होगा तो फिर रिफंड नहीं मिलेगा, अगर बर्डन पास ऑन नहीं किया होगा तो रिफंड मिल जाएगा। फॉर्म आर एफ डी 01 होगा। एसईजेड को सप्लाई ऑलवेज इंटरस्टेट बोला जाता है as per section 75 of IGST act. तो आईजीएसटी जो पे हुआ, ठीक है, एसईजेड को सप्लाई ऑलवेज, अ, अ, इंटरस्टेट कहा जाता है। एंड नेक्स्ट बेटा यहाँ पे डॉक्यूमेंट्स एंड कंडीशंस, डॉक्यूमेंट्स क्या रहेंगे? Statement containing the number and date of invoice, evidence regarding goods admitted in full for authorized operation, यह हाईलाइट करना, authorized operation as endorsed by specified officer of SEZ। Service अगर आपने दिया तो number and date of invoice, evidence की वो उसने ऑथराइज ऑपरेशन के लिए यूज किया, and detail of payment along with proof thereof made by recipient to the supplier for authorized operation, and declaration to the effect that tax has not been collected from SEZ unit or SEZ developer. हाँ, आपको, आप जब एसईजेड को सप्लाई करोगे तो एसईजेड से ये पॉइंट हाईलाइट करना, डिक्लेरेशन लेना पड़ेगा कि आपने उनसे जीएसटी नहीं लिया, क्योंकि उनसे जीएसटी नहीं लिया होगा तो ही डॉक्ट्रिन आपको अप्लीकेबल नहीं होगी और रिफंड आपको मिल जाएगा। तो दोस्तों ये था रिगार्डिंग टू एसईजेड से केस में, ये आप पढ़ सकते हो। तो इस तरह से हमने कंप्लीट किया मर्चेंट एक्सपोर्टर और एसईजेड को जो सप्लाई किया गया। चलो अब मेन जो जिसके ऊपर क्वेश्चंस आते हैं और इंस्टीट्यूट का फेवरेट एरिया है, इसके ऊपर हम यहाँ पे फटाफट रिवीजन ले लेते हैं। और ये ये एग्जाम के हिसाब से भी बड़ा इंपॉर्टेंट है। ZRS विथ बॉन्ड और एलयूटी और and refund of ITC, bond और एलयूटी एंड यहाँ लिख दो refund of ITC, refund of, specially आप आईटीसी के रिफंड क्लेम कर रहे हो, आईटीसी के रिफंड क्लेम कर रहे हो। अब मैं वापस से डायग्राम लेता हूँ, जो डायग्राम मैंने ऑलरेडी आपको ऊपर भी पढ़ाई थी। कौन सी डायग्राम? तो देखिए, अगर आप एक्सपोर्ट करते हो तो आपको सेक्शन 16 ऑफ आईजीएसटी एक्ट में दो ऑप्शन मिलते हैं। ऑप्शन वन, आप अंडर बॉन्ड या एलयूटी एक्सपोर्ट करो, आपको यहाँ पे जीएसटी देने की ज़रूरत नहीं है, जो भी आपका आउटवर्ड सप्लाई होगा। और ऑप्शन टू, विदाउट बॉन्ड और एलयूटी, तो वो नोटिफाइड केस में अलाउड है, मैं ऊपर बढ़ा चुका हूँ। Now next point, option one में अगर आप बॉन्ड दे रहे हो, एलयूटी दे रहे हो, तो आपके आउटवर्ड सप्लाई पे कोई टैक्स नहीं लगेगा। And without payment of tax, without payment of tax under GST आपका गुड्स एक्सपोर्ट हो जाएगा। गवर्नमेंट आपसे कोई टैक्स नहीं लेगी, एक्सपोर्ट आप गवर्नमेंट के दामाद हो। अब दूसरा, आप अगर एक्सपोर्ट करते हो तो आउटपुट पे तो गवर्नमेंट ने बेनिफिट दे दिया, लेकिन गवर्नमेंट साथ साथ में आपको इनपुट पे भी बेनिफिट देगी। आपने ये एक्सपोर्ट गुड्स बनाने के लिए इनपुट्स यूज किए होंगे, इनपुट सर्विस यूज की होगी या कैपिटल गुड्स यूज किए होंगे, तो ऐसे केस में उसके ऊपर जीएसटी लग के आया होगा और वो जीएसटी का आपको आईटीसी मिला होगा। Let's assume that okay, input और इनपुट सर्विस का आईटीसी आपका 6 लाख का है और कैपिटल गुड्स का 2 लाख का है। लेकिन गवर्नमेंट ने रूल 89(4 में एक फॉर्मूला दिया है और रूल 89(4 में गवर्नमेंट ने कहा कि इस एक्सपोर्ट में जो अंडर बॉन्ड है उस एक्सपोर्ट में अगर आप जो है यहाँ पे इनपुट्स यूज कर रहे हो तो आप ये इनपुट और इनपुट सर्विस का आईटीसी क्लेम कर सकते हो और ये आईटीसी आप डोमेस्टिक सप्लाई में जो जीएसटी लगेगा उसके अगेंस्ट में यूज कर सकते हो। और समझ लो आपको वो आईटीसी यूज नहीं करना है डोमेस्टिक सप्लाई के अगेंस्ट में, तो आप उसका आईटीसी का रिफंड क्लेम कर सकते हो। आईटीसी के रिफंड दो ही केसेस में मिलते हैं, एक जीरो रेटेड सप्लाई जो अभी मैं पढ़ा रहा हूँ, और इसके बाद दूसरा important discussion inverted tax structure.
ये दो ही केसेस में आईटीसी के रिफंड मिलते हैं। तो ऐसे सिचुएशन में ओके, यहाँ पे गवर्नमेंट आईटीसी के एक्सेस बैलेंस के रिफंड देने को रेडी है अगर आपको उसको यूज नहीं करना होगा तो। पर वेरी इंपॉर्टेंट, जब हम ये फॉर्मूला पढ़ेंगे और इसको एलेबोरेट करेंगे, इसका हर पॉइंट एलेबोरेट करेंगे, तो आपके नेट आईटीसी जिसका रिफंड कैलकुलेट हमें करना है, इसमें सिर्फ इन्होंने इनपुट्स और इनपुट सर्विसेज ही लिया है, कैपिटल गुड्स कवर नहीं किया है। मतलब ये हुआ कि कैपिटल गुड्स अगर आप यूज कर रहे हो तो उसका आईटीसी क्लेम कर सकते हो, उसका आईटीसी क्लेम कर सकते हो, पर उसका आप रिफंड नहीं ले सकते हैं, रिफंड नहीं मिलेगा, रिफंड सिर्फ इनपुट और इनपुट सर्विस का ही मिलेगा। अब वेरी इंपॉर्टेंट पॉइंट यहाँ पे ये था कि गवर्नमेंट सिर्फ उतने ही इनपुट और इनपुट सर्विस का रिफंड देगी जो एक्सपोर्ट में यूज हुए हैं। अगर आपका ओनली एक्सपोर्ट सप्लाई है तो फिर तो पूरा आई और आईएस का रिफंड मिल जाएगा, लेकिन आपका एक्सपोर्ट सप्लाई भी है और डोमेस्टिक सप्लाई भी है, तो गवर्नमेंट फिर वो आई और आईएस जो एक्सपोर्ट में यूज हुआ अंडर बॉन्ड उसका ही रिफंड देगी। वो कैसे कैलकुलेट करेगी? तो गवर्नमेंट ने रूल 89(4 में, ओके, रूल 89(4 में ये फॉर्मूला दिया है। और ये फॉर्मूला क्या दिया है? गवर्नमेंट कहती है अगर आपके डोमेस्टिक और एक्सपोर्ट दोनों टाइप के सप्लाई हो गए, मे बी गुड्स का होगा, मे बी सर्विस का होगा, या दोनों का सप्लाई होगा, तो वो केस में आपका रिफंड अमाउंट क्या होगा? तो वो कहती है turnover of zero rated supply of goods, मतलब अगर हाँ जीरो रेटेड सप्लाई मतलब turnover of zero rated supply of goods, मतलब जो अंडर बॉन्ड आपने एक्सपोर्ट किया, अंडर बॉन्ड या एलयूटी आपने एक्सपोर्ट किया, ओके, ओनली अंडर बॉन्ड या एलयूटी आपने एक्सपोर्ट किया, उसका टर्नओवर प्लस आप सर्विसेज कर रहे हो तो zero rated supply of services ZRSS। भाई साहब चाहे कुछ भी हो जाए ये पढ़ के जाना, रूल 89(4 ये इंस्टीट्यूट का फेवरेट एरिया है क्वेश्चन पूछने। तो आपने सर्विसेज होगी तो सर्विस समझ लो, आप सप्लायर ऑफ गुड्स होगे तो ओनली गुड्स लो, ओनली आप सप्लायर ऑफ सर्विसेज होगे तो ओनली सर्विसेज लो, दोनों होगे तो दोनों लो, divided by adjusted total turnover. उन्होंने सिर्फ टोटल टर्नओवर नहीं बोला है, उन्होंने कहा है adjusted total turnover, okay, adjusted total turnover का है इनटू नेट आईटीसी। तो आपको प्रोपोर्शनेट आईटीसी का रिफंड देंगे। सिंपल वे में अगर मैं समझाऊं तो export divided by total turnover into net ITC, net ITC में इनपुट और input service, proportionate refund government देगी आपको। चलिए clear. Eligibility of refund, export are liable to export duty, sorry non eligibility of refund, ये इंपॉर्टेंट। हाँ, लेकिन ये रिफंड जो आईटीसी का है आपको दो केसेस में नहीं मिलेगा। एक, जो गुड्स आप एक्सपोर्ट कर रहे हो उसके ऊपर ऑलरेडी एक्सपोर्ट ड्यूटी आ रही है, हम रिफंड क्यों दे रहे हैं? क्योंकि हम एक्सपोर्टर को प्रमोट करते हैं। लेकिन अगर आपका गुड्स ऐसा होगा जो custom act schedule 2 of custom tariff act के हिसाब से यहाँ पे एक्सपोर्ट ड्यूटी है तो एक्सपोर्ट ड्यूटी का मतलब ही ये है कि गवर्नमेंट उस गुड्स को प्रमोट नहीं करना चाहती है, इसलिए तो एक्सपोर्ट ड्यूटी है। तो अगर आपके गुड्स पे ऑलरेडी एक्सपोर्ट ड्यूटी होगी तो गवर्नमेंट आपको आईटीसी आईटीसी लेने देगी, आईटीसी पे कोई रिस्ट्रिक्शन नहीं है, पर उसके रिफंड नहीं देगी। गवर्नमेंट बिल्कुल इंटरेस्टेड नहीं है ऐसे गुड्स पे जिसके ऊपर एक्सपोर्ट ड्यूटी लगती है। और दूसरा, ड्रॉबैक क्लेम फॉर सीजीएसटी और एसजीएसटी और आईजीएसटी, सीजीएसटी, एसजीएसटी और आईजीएसटी। अगर आपने कस्टम्स में ड्यूटी ड्रॉबैक क्लेम किया होगा, एक रिफंड कॉन्सेप्ट है कस्टम में ड्यूटी ड्रॉबैक, अगर ड्रॉबैक क्लेम किया होगा तो आपको यहाँ पे रिफंड नहीं मिलेगा। एक सर्कुलर था जिसने ये कहा export goods are nil rate और exempt is not treated as subject to export duty and refund is available. Refund कब नहीं मिलेगा? जब आपके गुड्स पे एक्सपोर्ट ड्यूटी होगी तो रिफंड नहीं मिलेगा। अगर आपका गुड्स एग्जम्प्ट है या नील रेट पे है तो it you can you can't say it subject to export duty. Okay, वो एग्जम्प्ट है, नील रेट है, मतलब सब्जेक्ट टू एक्सपोर्ट ड्यूटी नहीं है, तो वो सिचुएशन में आपको रिफंड मिल जाएगा। क्या? ओके, तो इन ये सर ये ये नहीं समझे लाया क्यों? क्योंकि कुछ ऑफिसर ने ये कहा था nil rate is a rate, अगर नील रेट रेट है तो फिर सब्जेक्ट टू एक्सपोर्ट ड्यूटी हुआ, लेवी टू एक्सपोर्ट ड्यूटी हुआ। ओके, क्यों क्यों? क्योंकि एक्सपोर्ट गुड्स में नील लिखा हुआ है तो सब्जेक्ट टू ड्यूटी हुआ। तो गवर्नमेंट ने कहा नहीं नहीं नहीं, सब्जेक्ट टू ड्यूटी मतलब उसके ऊपर कुछ ड्यूटी एक्चुअल लग रही हो। अगर गवर्नमेंट ने वो एक्सपोर्ट गुड्स पे एग्जाम दिया होगा या नील रेट होगा तो सब्जेक्ट टू एक्सपोर्ट ड्यूटी नहीं माना जाएगा और इस फॉर्मूला के हिसाब से रिफंड मिल जाएगा। चलिए अब थोड़ा इसका एक ये फॉर्मूला और इसके क्वेश्चंस आपको अभी लेक्चर होने के बाद ओके यहाँ खुद पहले ट्राई करना है और क्वेश्चनर मैं कल तक अपलोड कर देता हूँ। ओके, तो सो that आपको इसका क्वेश्चनर भी यहाँ मिल जाएगा। ठीक है, तो क्वेश्चनर जो जो भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस है मैं सब अपलोड कर दूंगा ओके इस चैप्टर के, तो वो आपने देख लेना है। चलो अब दोस्तों यहाँ पे ये पॉइंट को समझो कि ये इस ये zero rated supply of goods कैसे निकाला जाएगा। ये तो यहाँ पे स्टेप बाय स्टेप चलते। रिफंड अमाउंट मतलब maximum refund, refund that is admissible. Net ITC यानी क्या? नेट आईटीसी यानी total ITC of I and IS, capital goods मत लेना, ऑफ रिलेवेंट पीरियड। जो पीरियड का आप रिफंड क्लेम करोगे, मतलब one month, three months, six months, one year, जो भी पीरियड का आप रिफंड क्लेम कर रहे हो, ओके, तो उसका I plus I S ITC, okay, less ITC of input for which refund is claim under 89(4A और 89(4B। और ऐसे कोई आईटीसी आपने जिसका रिफंड आपने क्लेम कर लिया होगा, थोड़ा इस बात को समझा देता हूं। अगर आप 89(4A डीम एक्सपोर्ट में ऊपर आते हो और समझ लो ये जो बंदा है, ये बंदा ओके नॉर्मल एक्सपोर्ट भी करता है और कुछ डीम एक्सपोर्ट में गुड्स भी लेता है। ओके, इसका कोई एक ही सप्लायर थोड़ी होगा, इसके और सप्लायर हो गए जिन जहां से जीएसटी इनवॉइस लिया होगा। ओके, और एक डीम एक्सपोर्ट वाला होगा, मेन गुड्स का डीम एक्सपोर्ट होगा। तो अगर ये बंदा आगे एक्सपोर्ट कर रहा है और आगे एक्सपोर्ट कर रहा है तो 89(4 में भी रिफंड क्लेम कर रहा है। तो ये बंदा अगर ओके 89(4 में भी रिफंड क्लेम कर रहा है और तो इस उस महीने में जो ये इनपुट और इनपुट सर्विस का टोटल आईटीसी लेगा उसमें से वो इनपुट का आईटीसी रिड्यूस कर देगा जो 89(4A में क्लेम किया था रिफंड, यानी ये प्रोसीजर फॉलो करके रिफंड क्लेम किया था। समझ लो इसकी दो परचेसेस है, एक पांच लाख की नॉर्मल परचेस है और एक जो है एक लाख की डीम एक्सपोर्ट वाली परचेस है जिसका ये जिसका ये रिफंड क्लेम कर रहा है 89(4A में, ये रिफंड क्लेम कर रहा है 89(4A में। तो अगर ये 89(4A में रिफंड क्लेम कर रहा है तो ऐसे केस में टोटल कितना, एक पांच लाख का परचेस है, समझ लो पांच लाख के परचेसेस पे भी, पांच लाख परचेसेस पे भी ट्वेल्व परसेंट यानी साठ हजार, सिक्सटी थाउजेंड प्लस ये इनपुट सेवेंटी टू थाउजेंड, तो ऐसे केस में उसका टोटल इनपुट का आईटीसी सेवेंटी टू हो गया, पर उसमें से ये twelve thousand eighty nine four A में वो रिफंड क्लेम कर चुका है, तो ये रिड्यूस कर दो, डबल बेनिफिट थोड़ी मिलेगा, ये रिड्यूस कर दो अगर वो रिफंड क्लेम कर चुका है। सर अगर उसने ये इनपुट का रिफंड क्लेम नहीं किया होगा तो ये इनपुट का रिफंड क्लेम इसने नहीं किया होगा या सप्लायर ने नहीं किया होगा, सुनना, सप्लायर ने भी रिफंड क्लेम कर लिया होगा, इसका तो रिड्यूस करना पड़ेगा, तो इसने नहीं क्लेम किया हो, सॉरी ये बंदे ने क्लेम नहीं किया हो या सप्लायर ने क्लेम नहीं किया हो और इसने आईटीसी लिया हो, तो मैंने क्लियर कहा अगर आईटीसी लिया हो तो वो 89(4A का नहीं माना जाता है, will not be treated as 89(4A, I repeat, will not be treated as 89(4A, फिर रिड्यूस करने की जरूरत नहीं। So it shall be consider under 89(4 और 5 कैलकुलेशन, मतलब मतलब वो आईटीसी में कंसीडर हो जाएगा टोटल कैलकुलेशन में। ये रिड्यूस तभी करना पड़ेगा जब उसने रिफंड लिया, रिफंड लिया होगा तो रिड्यूस कर भाई, डबल बेनिफिट नहीं देंगे। रिफंड नहीं लिया होगा, आईटीसी में ऐड कर दिया होगा, रिफंड नहीं क्लेम कर रहा है ये या सप्लायर, तो फिर रिड्यूस करने की जरूरत नहीं है। इसलिए प्रॉब्लम सॉल्व करते वक्त ये केयरफुली देखना कि ये बंदा आईटीसी ले रहा होगा तो लेस मत करना, इवन दो डीम एक्सपोर्ट होगा, ईओयू को सप्लाई हुआ होगा, और ये बंदा रिफंड क्लेम किया होगा, लिखा होगा, तो ही आपने तो ही आपने रिड्यूस करना है। I hope you understood. तो 89(4A या फिर 89(4B, 89(4B मतलब मर्चेंट एक्सपोर्टर। ओके, तो आपने कोई ओके मर्चेंट एक्सपोर्टर मतलब ये वाला सेकंड वाला, इस बंदे ने एक ऐसा सप्लायर है जिसको स्मॉल रेट से परचेस किया और दूसरे सप्लायर से नॉर्मल रेट से परचेस किया और ये भी एक्सपोर्ट कर रहा है, और ये बंदा 89(4, 89(4 में भी रिफंड क्लेम कर रहा है और 89(4B में, 4B में भी रिफंड क्लेम कर रहा है।
दोनों में भी रिफंड केस डाल रहा है। क्यों? क्योंकि इसका एक ही इनपुट 89 4B में है जो स्मॉल परसेंटेज से है, बाकी सारे इनपुट्स उसके नॉर्मल टैक्स में है, तो वो इधर भी रिफंड क्लेम करेगा। अगर वो इधर रिफंड क्लेम कर रहा है तो जो रिफंड वो जो रिफंड स्मॉल परसेंटेज वाला है जो वो 89 4B में क्लेम कर चुका है तो उसको वो रिड्यूस करना पड़ेगा। आई होप आपको समझा होगा। तो 89 4A 4B के कुछ इनपुट्स हो गए जो आपने रिस्पेक्टिव रूल में रिफंड क्लेम कर लिए होंगे, तो फिर यहां से रिड्यूस करो, उतना कम करो, ओके, और वो आपका आएगा नेट आईटीसी, आपका आएगा नेट आईटीसी, यानी only ITC of input input service shall be consider and no I, हाँ आपको कैपिटल गुड्स का नहीं लेना है, आई और IS का लेना है। आई होप आपको समझा होगा नेट आईटीसी समझा होगा तो फिर देख क्या रहे हो, लाइक करो, कमेंट्स दो, ओके। तो यहाँ पे next turnover of zero rated supply of services. अब टर्न, अब दूसरा क्या बोलते हैं, चलो नेट आईटीसी तो हमारा हो गया, ये फॉर्मूले का ये पार्ट हो गया। Turnover of zero rated supply of services, अगर जीरो रेटेड सप्लाई, सॉरी पहले turnover of turnover of zero rated supply of goods देख लेते हैं, ZRS ऑफ गुड्स देखते हैं, फिर सर्विसेज देखते हैं। जब आप ZRS ऑफ गुड्स निकालोगे तो आपको एक बात तो क्लियर है कि जो प्रॉब्लम में एक्सपोर्ट अंडर बॉन्ड दिया होगा उसकी वैल्यू लेना। तो actual turnover of zero rated supply of goods in a relevant period, जो पीरियड का, जैसे वन मंथ का आप अगर रिफंड ले रहे हो तो वन मंथ में कितना ZRS किया ऑफ गुड्स का, तीन महीने का ले रहे हो तो तीन महीना, छह महीना ले रहे हो तो छह महीने का, जो भी आपने गुड्स एक्सपोर्ट किया होगा उसका टोटल टर्नओवर। जो बॉन्ड और एलयूटी में है, ऑप्शन वन वाला ही लेना, जो बॉन्ड और एलयूटी में है तो उसका एक्चुअल एक्चुअल टर्नओवर, इसको एक्चुअल को हाईलाइट करो, और 1.5 times of like goods domestically supplied whichever is higher, या फिर ओके, वैसा ही गुड्स आपने डोमेस्टिकली सप्लाई किया होगा तो वैसा ही गुड्स आपने डोमेस्टिकली सप्लाई किया होगा उसका 1.5 टाइम्स, दोनों में से विचेवर इज हायर वो आपका टर्नओवर माना जाएगा। पर इसमें अब आपको और दो फैक्टर लेना है। वो क्या कहते हैं, जब आप ये टर्नओवर या टर्नओवर टर्नओवर और वैल्यू और वैल्यू भी कह सकते हो आप, तो आप जब ZRS का वैल्यू ले रहे हो तो ये जो नीचे एक्सप्लेनेशन है ये क्या कहते हैं देखो, the value of goods exported out of India shall be taken as free on board value declared in shipping bill या bill of export as the case में भी, और value declared in tax invoice और bill of supply which is less. मतलब क्या, ये जब आप एक्चुअल वैल्यू लोगे तो एक्चुअल वैल्यू ओके जो शिपिंग बिल में है, जो शिपिंग बिल में है या इनवॉइस में है, इनवॉइस में है, तो अब आपको तीन फैक्टर देखने हैं। आपको प्रॉब्लम में दी जाएगी कि जो गुड्स एक्सपोर्ट हुआ उसकी शिपिंग बिल की वैल्यू है एक लाख रुपए, इनवॉइस वैल्यू है एटी थाउजेंड रुपीज, और वैसे ही गुड्स डोमेस्टिकली सप्लाई होता है तो उसकी है वन पॉइंट ट्वेंटी, तो वन पॉइंट ट्वेंटी का वन पॉइंट फाइव, तो 1.5 कर लेना। तो ये तीनों में से विच एवर इज अर्लियर, समझ लो ये 1 लाख है, विच एवर इज लोअर, 1 लाख, इनवॉइस वैल्यू 80,000 है, शिपिंग बिल ओके 1 लाख। सर ऐसे कैसे हो सकता है? हो सकता है कस्टम डिपार्टमेंट ने नहीं माना आपकी एक्चुअल वैल्यू, कस्टम डिपार्टमेंट कहता है कि नहीं इसकी वैल्यू 1 लाख रुपए होगी, और वैल्यूएशन कस्टम डिपार्टमेंट ने 1 लाख पे कर दिया, जबकि आपकी इनवॉइस वैल्यू 80,000 थी। या फिर ओके 1.5 times of like goods domestically supplied. अब लाइक गुड्स 1 पॉइंट डोमेस्टिकली 1.2 लैक्स पे होता है, तो इसका 1.2 इंटू 1.5 यानी कितना हुआ, तो एक लाख अस्सी हजार, एक लाख अस्सी हजार रुपए इसकी। तो इन तीनों में से ये, ये और ये, इन तीनों में से जो लोअर होगा वो लोअर वैल्यू आप ZRS की वैल्यू लो, लेस। ओके, इसमें से क्या लेस करना है? अगर आपने कोई 89 4A और 4B का टर्नओवर किया होगा, हाँ आपने 89 4A 4B का टर्नओवर किया होगा, तो वो लेस कर दो जो आपको प्रॉब्लम में दिया जाएगा। जिसका रिफंड क्लेम किया होगा, लेस तभी करना, जोर से बोलो मेरे साथ, लेस तभी करना जब रिफंड क्लेम किया होगा। ओके, रिफंड नहीं क्लेम किया होगा तो लेस करने की जरूरत नहीं है। तो जो वैल्यू आएगी वो ZRS की, zero rated supply of goods की वैल्यू आएगी। चलिए, ये तो देखा हमने zero rated supply of goods की वैल्यू कैसे निकालना। अब यहाँ पे turnover of zero rated supply of services कैसे निकालना, सप्लाई ऑफ सर्विसेज की वैल्यू कैसे निकालना, वो दिया है। Means value of zero rated supply of services made without payment of tax under a bond और LUT, यानी आपने अंडर बॉन्ड या LUT वही लेना है आपको, दूसरा नहीं लेना है। जो सर्विसेज बॉन्ड में दी, LUT में दी, वही। कैलकुलेटेड इन फॉलोइंग मैनर, ये थोड़ा मिक्स है, एक्रूअल और रिसिप्ट दोनों का मिक्स है। ये क्या कहते हैं देखो, payment received during the relevant period for ZRS, इस मंथ में या क्वार्टर में जो भी आप पीरियड ले रहे हो, तो टोटल आपको जो ZRS का अमाउंट मिला, पहले टोटल अमाउंट ले लो, add ZRS where supply has been completed for which payment has been received in advance in any period prior to relevant period. Okay, plus अब उसमें उसकी वैल्यू ऐड करो जो सर्विस अभी सप्लाई हुई इस टैक्स पीरियड में, एडवांस पहले मिल गया था और पर सर्विस अभी सप्लाई हुई, तो वो भी ऐड करो उसके अंदर। Less advances received for zero rated supply of services for which supply of service has not been completed, advances received and service has not been completed. Okay, और उसमें से लेस करो ऐसा सर्विस का एडवांस जो इस मंथ में मिला पर बाद में होगी। इन शॉर्ट ओके, वो क्या कहते हैं, वो ये कहते हैं कि आपको टोटल रिसिप्ट, क्योंकि सर्विस है, सर्विस है तो एक्सपोर्ट रिसिप्ट बेसिस पे होता है, तो जो रिसीव हुआ इस मंथ में, ओके, प्लस जो प्रोवाइड हुआ, दोनों का मिक्स है, रिसीव हुआ, टोटल रिसीव हुआ प्लस जो टोटल इस मंथ में प्रोवाइड हुआ जिसका एडवांस पहले मिला पर इस मंथ में प्रोवाइड हुआ, वो ऐड करो।
और आपने टोटल रिसिप्ट ले ली थी, तो अगर कोई एडवांस होगा जो इस मंथ में मिला होगा पर सर्विस बाद में होगी तो फिर वो अभी मत कंसिडर करो, जब वो बाद में कंप्लीट होगी तब ऐड होगा, तो वो लेस कर दो, तो वो आपका आ जाएगा जेड आर एस एस। ये लर्न करके चले जाना फॉर्मूला, अगर समझा होगा तो ठीक, नहीं तो लर्न करके चले जाना, सिंपल है। Total payment received plus और service provided in service exported in this month under bond और LUT for which advance earlier received, less in this total payment received any advance, तो deduct that advance for the service to be completed afterward. ये आपका हो जाएगा zero rated supply of services. चलिए दोस्तों, ये हमने देख लिया यहाँ पे कि अब आते हैं एडजस्टेड टोटल टर्नओवर। अब मैं एडजस्टेड टोटल टर्नओवर क्या लेना है आपको, तो एडजस्टेड टोटल टर्नओवर मतलब पूरा टर्नओवर ले लेना है, पूरा टर्नओवर मतलब अगर गुड्स होगा तो टर्नओवर इन स्टेट और यूटी, टर्नओवर इन स्टेट और यूटी, तो टर्नओवर इन स्टेट का मतलब ऑल टैक्सेबल सप्लाई, गुड्स का होगा तो ऑल टैक्सेबल सप्लाई, उसके बाद में all exempt supply, all exempt supply पहले तो ले लो एग्जाम सप्लाई, फिर उसके बाद में export under bond without bond जो भी होगा, इंटरस्टेट सप्लाई सब ले लो turnover in state for goods, पर उसमें सर्विस का मत लेना, सर्विस का उन्होंने नीचे दिया है। तो टर्नओवर लेते वक्त आपने पूरा लेना, लेकिन इसमें दो फैक्टर आपने याद रखना। कौन से दो फैक्टर आपने आपको याद रखने? जस्ट मिनट, जस्ट मिनट बेटा, हम्म, आपको कौन से दो फैक्टर याद रखने हैं? एक, जो restriction 150% of value of like goods domestically supplied, okay, turn in zero rated supply would apply also to the adjusted turnover और वैल्यू ऑफ एक्सपोर्ट एफओबी और इनवॉइस। इन शॉर्ट आपको ये याद रखना है कि जब आप टोटल टर्नओवर लोगे और टोटल टर्नओवर में ये एक्सपोर्ट टर्नओवर अंडर बॉन्ड लोगे तो उसकी वैल्यू उतनी लेना जितनी यहाँ which ever is earlier I, sorry whichever is lower आई। तो यहाँ जो आपने लोअर वैल्यू फिक्स किया था वही नीचे टोटल में ऐड करना। ओके, स्पेशली जब आप इसका टर्नओवर नीचे टोटल में ले रहे होगे तो जितना ऊपर लिया उतना ही नीचे लेना है, इस बात का ख्याल रखना है। B, turnover of zero rated supply of service determine in terms of clause D and non zero rated supply. हाँ, सर्विस का लेते वक्त यानी टोटल टर्नओवर में गुड्स का लेते वक्त टर्नओवर इन स्टेट मतलब सारा टर्नओवर, और जब आप एक्सपोर्ट का लोगे तो एक्सपोर्ट का लेते वक्त ध्यान सुनिएगा, एक्सपोर्ट का लेते वक्त आपने उतना ही लेना एक्सपोर्ट का अंडर बॉन्ड जितना ऊपर लिया उतना टोटल में लेना। और सर्विस का लेते वक्त ये जो जीरो रेटेड सप्लाई से जो टर्नओवर आया, ये zero rated supply plus minus का जो टर्नओवर आया स्पेशली एक्सपोर्ट का ये, और बाकी जो आपका नॉन जीरो रेटेड है जो डोमेस्टिक वगैरह सप्लाई होगा वो सप्लाई लिया जाएगा। The value of exempt supplies other than zero rated supplies, हाँ, excluding अब ये आपके टर्नओवर में से अगर कोई एग्जाम सप्लाई होगा तो वो डिडक्ट कर दो। अब वो डिडक्ट करो मतलब आइदर आप लो ही मत, और अगर आपने टोटल में ले लिया होगा तो डिडक्ट करो, एग्जाम सप्लाई डिडक्ट कर दो। अब एक बात ख्याल रखना, लेकिन आपका एग्जाम सप्लाई ही एक्सपोर्ट है तो फिर वो जीरो रेट का कलर ले लेता है। सुनना फिर से, अगर आपका एग्जाम सप्लाई ही एक्सपोर्ट है तो फिर आप उसको एग्जाम नहीं बोलते हैं, उसको जीरो रेट बोलते हैं। अगर उसको जीरो रेट बोलते हैं तो वो डिडक्ट नहीं होगा। तो प्रॉब्लम में यहाँ पे गुगली क्वेश्चन आ सकता है कि भाई आपका एग्जाम सप्लाई है और एग्जाम सप्लाई वो एक्सपोर्ट किया गया, एक्सपोर्ट किया तो एग्जाम भूल ही जाना, फिर वो एक्सपोर्ट में आ गया, फिर वो आपके कैलकुलेशन में आ गया, ऊपर भी आ गया, टोटल में भी आ गया, फिर वो रिड्यूस नहीं होगा। वो रिड्यूस होगा जो एग्जाम सप्लाई जो जीरो रेट नहीं है, और 89 4A 4B के टर्नओवर भी डिडक्ट हो गए, 89 4A 4B के ऊपर जीरो रेट से भी डिडक्ट हो गए और नीचे भी डिडक्ट हो गए। और रिलेवेंट पीरियड मतलब जो पीरियड का आप रिफंड क्लेम कर रहे हो। तो बेटा इस तरह से आपका रिफंड क्लेम लिया जाएगा, इस तरह से आपका रिफंड क्लेम लिया जाएगा। चलिए एक छोटा सा प्रॉब्लम यहाँ पे हम ले लेते हैं जो मैंने भी लिया था क्वेश्चन में, और क्वेश्चन के प्रॉब्लम जरूर आपने ट्राई करना। Messrs XYZ manufacture furnish following into and request you to compute maximum amount refund eligible in respect of zero rated supply. भाई जीरो रेटेड सप्लाई किया तो आईटीसी का रिफंड उसको चाहिए। आईटीसी ऑफ इनपुट दिया और इनपुट सर्विसेज दिया, ठीक है। उसके बाद में कैपिटल गुड्स ये नहीं लेना है आपको। Value of goods under bond 2000 quantity है, शिपिंग बिल की वैल्यू दे दी, टैक्स इनवॉइस की वैल्यू दे दी। Value of goods sold in India similar goods 2000 quantity, India की वैल्यू दे दी 35 लैक्स। ओके, इंडिया की वैल्यू दे दी 35 लैक्स, ठीक है। पेमेंट रिसीव्ड टुवर्ड्स सर्विस, हाँ इस मंथ में पेमेंट मिला पांच लाख पचास हजार, उसमें से 50,000 advance toward service to be completed after current period. Okay, उसमें से पचास हजार एडवांस है जो बाद में होने वाला है। Service supplied for export in relevant period for which payment relevant to prior period, हाँ कुछ सर्विस अभी प्रोवाइड की जिसका पेमेंट पहले मिला था। Taxable value of service in India and value of exempt supply of goods five thousand। तो अब ध्यान से देखिएगा, exempt supply normal exempt supply जो एक्सपोर्ट नहीं हुआ, तो पहले तो आप निकाल लो नेट आईटीसी कितना। नेट आईटीसी मतलब इनपुट और इनपुट सर्विस माइनस 89 4A में कोई रिफंड क्लेम किया होगा या 89 4B में कोई रिफंड क्लेम किया होगा उसका अमाउंट, तो कुछ नहीं है, तो नेट आईटीसी आपका तीन लाख रुपए आ गया। नेट आईटीसी तीन लाख, लो कैलकुलेटर फटाफट, थ्री थ्री लैक्स आपका आ गया। उसके बाद में नेक्स्ट नेक्स्ट आपको zero rated supply of goods लेना है। तो turnover of zero rated supply of goods कितना, तो जो shipping bill value, value of tax invoice या फिर वैल्यू ऑफ टैक्स इनवॉइस या फिर जो value of sold in India, India में जो बेची गई, ओके इंडिया में जो बेचा गया 35, तो वो जो 35 इंडिया में बेचा गया, सुनिएगा, जो 35 इंडिया में बेचा गया उसका 1.5, भाई उसका 1.5 तो बहुत ज्यादा होता है, तो तीनों में से विच एवर इज लोअर, तो विच एवर इज लोअर मतलब कितना हुआ, 15 लैक्स हुआ, तो आपका 15 लैक्स ये गुड्स का हुआ, प्लस सर्विस का भी लेना पड़ेगा। ओके, तो ये 2050 में से गुड्स का तो 15 लैक्स आ गया, प्लस सर्विस का, सर्विस का कितना होगा, तो सर्विस का आपका 550 माइनस दिस एडवांस 50 प्लस सर्विस रेंडर्ड 50, मतलब वापस 550 हो जाएगा। 550 माइनस 50 प्लस 50 हो जाएगा, तो 550 यानी 550 आपका सर्विस का हुआ, तो ये 2050 आ गया आपका, तो 2050 ये आ गया। अब आपको क्या लेना है, गुड्स का भी हो गया, सर्विस का भी हो गया। अब आपको टोटल टर्नओवर लेना है। टोटल टर्नओवर लेते वक्त जब आप एक्सपोर्ट का लोगे, सुनिएगा, आप एक्सपोर्ट का लोगे तो एक्सपोर्ट का लेते वक्त ध्यान सुनिएगा, एक्सपोर्ट का लेते वक्त जो आपने ऊपर लिया, कितना लिया आपने, 15 लाख, तो 15 प्लस डोमेस्टिक सप्लाई किया 35, 35, 35 प्लस सर्विस का आपका जीरो रेट फॉर्मूला से जितना आया, ये मत ऐड करना। ओके, सर्विस का क्या कहते हैं, zero rated supply plus non zero rated, तो इन दोनों, दोनों का नेट कितना आया, 550, तो 550 जो जीरो रेटेड के हिसाब से आया, प्लस टैक्सेबल सर्विस कितनी दी, 5, नॉन जीरो रेटेड 5 दी, प्लस क्या हमें एग्जाम लेना है, नहीं, तो मेरा 60.5 आ चुका, और मेरा अगर 60.5 आ चुका तो मैं रेशियो लगा चुका हूँ, रिफंड आ गया। अब वो क्या कहते हैं, देखो, what would be your answer if value of domestic clearance of goods A is 8 lakhs in above 0.5? 0.5 में ये ना होते हुए अगर 8 लैक्स होता तो आपका आंसर क्या होता, बदल ही जाता। फिर 8 लैक्स का, 8 लैक्स का 1.5 कितना होता, तो 12, तो 15 17 12, तो फिर आपका जीरो रेट 12 आता, तो फिर वो, अ, अ, 12 प्लस प्लस यहाँ 8, 12 प्लस सॉरी, सॉरी हाँ 12 प्लस 5.5, 5.5 कितना सर्विस का, 550 माइनस 50 प्लस 50, तो 5.5 यानी ये आता 17.5, तो आपका एक्सपोर्ट 17.5। एडजस्टेड टोटल टर्नओवर कितना आता, तो एडजस्टेड टोटल टर्नओवर आता जितना ऊपर आपने लिया, मतलब 12, 12 प्लस 8 यहाँ ले लिया जाएगा, 35 नहीं, फिर 8 लिया जाएगा। वो 8 लेने के बाद जीरो रेटेड 5.5 आया था मेरा, 5.5, और नॉन जीरो रेटेड मतलब डोमेस्टिक 5, तो ये 5 ले लिया, और आपको एग्जाम कंसीडर नहीं करना है, तो आपका अमाउंट कितना आ जाएगा, 30.5, ये आ गया आपका 30.5, नेट आईटीसी वही रहेगा, अकॉर्डिंगली आपको मिल जाएगा। आई होप आपको ये समझ में आया होगा। ओके, जो कॉन्सेप्ट मैंने एक्सप्लेन किया। चलो अब कुछ सीबीआईसी क्लैरिफिकेशन, ये कुछ कम था समझने लायक, तो गवर्नमेंट ने और कुछ बोला कि देखो भाई और कुछ कर लो इसमें। अब और कुछ क्या कर-, बताया गवर्नमेंट ने, देखो गवर्नमेंट ने कहा रिस्ट्रिक्शन ऑन एलिजिबल रिफंड, ये जो रिफंड आपको दिया जा रहा है इतना सब कैलकुलेशन करके, इसके ऊपर भी और रिस्ट्रिक्शंस। अब देखो क्या रिस्ट्रिक्शंस है, ये सीबीआईसी क्लैरिफिकेशन ये भी पढ़ के जाना भाई। वो कहते हैं यहाँ पे रिस्ट्रिक्शंस ये है।
कि समझ लो आपके अप्रैल का आप रिफंड क्लेम कर रहे हो, अप्रैल का आपका turnover for export under bond है 20, अदर सप्लाई 30, टोटल हुआ 50। आपका अप्रैल का आईटीसी है ओके CGST 2 lakhs, SGST 2 lakhs और IGST 3 lakhs for I and IS. Total ITC आपका 7 लाख है। अब ये 7 लाख का मैंने फॉर्मूला लगाया 89.4 के हिसाब से, 89.4 के हिसाब से मुझे रिफंड कितना आना चाहिए, तो मेरा नेट आईटीसी फॉर आई और IS for the month of April हुआ 7 लैक्स, तो मेरा 7 लैक्स आईटीसी हुआ। 7 इंटू मेरा एक्सपोर्ट है under bond 20 divided by total turnover 50, मतलब फॉर्मूला के हिसाब से 2.3 लैक्स मेरा रिफंड बनता है। सेकंड वो क्या कहते हैं, सेकंड वो कहते हैं जो मंथ का रिफंड है उस मंथ का रिटर्न फाइल करते वक्त, यानी जीएसटीआर 3B फाइल करते वक्त आपके पास जो आईटीसी बैलेंस रहेगा यूज करने के बाद, यानी आपका टैक्स पे करने के बाद जो आईटीसी बैलेंस रहेगा वो कितना है, 2 लैक्स। मतलब आपका टैक्स पे करने के बाद जो बैलेंस रहेगा वो 2 लैक्स। ये तो उस मंथ का रिटर्न था। थर्ड वो कहते हैं इसका जब एप्लीकेशन फाइल किया था, रिफंड का एप्लीकेशन मैंने फाइल किया, समझ लो वो फाइल किया मैंने ट्वेंटी जून को, तो जिस दिन रिफंड एप्लीकेशन फाइल किया था उस दिन आईटीसी का क्या बैलेंस है, समझ लो उस दिन आईटीसी का बैलेंस है मेरे पास आईजीएसटी, सीजीएसटी और एसजीएसटी मिला के 2.2 लैक्स। तो अब इन तीनों में से जो लोअर होगा उसका आपको रिफंड, एक्चुअल रिफंड मिलेगा। तो तीनों में से लोअर कितना, 2 लैक्स, तो 2 लैक्स ही आपको कैश रिफंड मिलेगा। भाई साहब ये देखो क्या कहते हैं, एक बार फिर समझ लो, फॉर्मूला से जो निकाला, जो मंथ का रिफंड है उस मंथ का रिटर्न की डेट पे आपका जो आईटीसी का बैलेंस रहेगा, या जिस दिन अप्लाई करोगे उस दिन आईटीसी लेजर में जो बैलेंस रहेगा, इन तीनों में से विच इज लोअर जो रहेगा वो आपका रिफंड होगा और ये रिफंड जो है आपको मिलेगा। अब ये रिफंड जो मिलेगा कब मिलेगा, जब आपने अप्लाई किया। तो जब आप अप्लाई करते हो, देखो पहले वाले चार्ट में जब आप अप्लाई करते हो रिफंड के लिए, तो रिफंड के लिए जब अप्लाई करते हो और आईटीसी का रिफंड अप्लाई करते हो तो उसी वक्त आपके इलेक्ट्रॉनिक क्रेडिट लेजर को डेबिट हो जाता है। Okay, reduce the amount from electronic credit ledger, यानी डेबिट हो जाता है। तो इन शॉर्ट जब आप यहाँ पे, ओके, जब आप यहाँ पे ट्वेंटी जून को रिफंड फाइल करोगे और कितना रिफंड मिलने वाला है, 2 लाख रुपीस, उस वक्त डेबिट होगा। उस वक्त आपके पास बैलेंस कितना है, उस वक्त आपके पास आईजीएसटी का 1.2 है, सीजीएसटी का 0.4 है, एसजीएसटी का 0.6 है। तो सबसे पहला डेबिट आपके आईजीएसटी को जाएगा, ये आपका आईटीसी लेजर बैलेंस है उस दिन, तो फर्स्ट आपका डेबिट जाएगा आईजीएसटी को।
अब आपको कितना रिफंड मिलने वाला है, 2 लैक्स, तो उतना क्रेडिट लेजर डेबिट कर दो क्योंकि रिफंड आएगा कैश आपको, तो 1.2। बाकी जो डिवाइड होगा वो इक्वली डिवाइड होगा, कितना बाकी है 0.8, तो वो सी जी एस टी और एस जी एस टी में इक्वली डिवाइड होगा। ये समझ में आया क्या? तो इस तरह से आपको वो रिफंड मिलेगा। उसके बाद में ओके, ये एक सर्कुलर जो है ये रिस्ट्रिक्शन पढ़ के जाना भाई, ओके ये एक इंपॉर्टेंट है। उसके बाद में refund in case of exempted और non GST supply. As per section 16 2 IGST Act, ZRS includes exempt supply which also includes non-taxable supply. हाँ, अब ख्याल रहे, ZRS मतलब अगर आपका सप्लाई एग्जम्प्ट है तो एग्जम्प्ट अगर एक्सपोर्ट होता है तो फिर वो जीरो रेट चले जाता है, जीरो रेट चला है तो मतलब आपका सप्लाई एग्जम्प्ट है एज पर जीएसटी एग्जम्प्ट है और वो एक्सपोर्ट हो रहा है एज पर जीएसटी लॉ तो रिफंड मिलेगा। आपका सप्लाई नॉन जीएसटी सप्लाई है, मतलब अल्कोहल, अल्कोहल होगा या पेट्रोलियम प्रोडक्ट है पर एक्सपोर्ट हो रहा है तो वो भी ZRS माने जाएगा और रिफंड मिलेगा। लेकिन अगर आपने सप्लाई किया, ओके नॉन जीएसटी सप्लाई किया और आपने बॉन्ड एग्जीक्यूट नहीं किया, आपने बॉन्ड एग्जीक्यूट नहीं किया तो वो केस में आपको हाँ नॉन जीएसटी सप्लाई होगा, ओके नॉन जीएसटी सप्लाई होगा वेयर नो बॉन्ड और एलयूटी एग्जीक्यूट एग्जीक्यूटेड और आपने एक्सपोर्ट एज पर वैट और एक्साइज लॉ एक्सपोर्ट किया होगा तो वो केस में भी आपको रिफंड मिलेगा, वो केस में भी रिफंड मिलेगा। इवन दो आपने नॉन जीएसटी सप्लाई का अगर बॉन्ड एग्जीक्यूट नहीं किया होगा और आपने एज पर वैट और एक्साइज प्रोसीजर एक्सपोर्ट किया होगा तभी भी आपको 89(4 में उसके इनपुट के आईटीसी का रिफंड मिल जाए मिलेगा। ये एक इंपॉर्टेंट पॉइंट है, ये एक इंपॉर्टेंट पॉइंट है। बाकी और कुछ उन्होंने क्लैरिफिकेशन दी है, नेट आईटीसी निकालते वक्त आपको जो है कैसे लेना है, ये तो मैंने ले लिया है। चलो ये बाकी तो आप पढ़ सकते हो। हाँ, प्रोविजनल रिफंड मैंने आपको एक कॉन्सेप्ट पढ़ाया था, प्रोविजनल रिफंड। प्रोविजनल रिफंड क्या है बेटा, कि ZRS वाले गवर्नमेंट के लाडले होते हैं, तो मैंने ये कॉन्सेप्ट आपको पहले ही ऊपर पढ़ा दिया है, ओके ऊपर वाले डायग्राम में। ओके प्रोविजनल रिफंड आपको ये याद होगा। तो अगर आपका एक्सपोर्ट अंडर बॉन्ड होगा और आईटीसी का रिफंड होगा तो वो केस में 90% रिफंड आपको इमीडिएट दे दिया जाता है, प्रोवाइडेड दैट आपने कोई ऑफेंस नहीं किया हो लास्ट 5 ईयर में जिसमें अमाउंट इन्वॉल्व 2.5 करोड़ से ज़्यादा ना हो, तो आपको प्रोविजनल रिफंड दे दिए जाते हैं। वही प्रोविजनल रिफंड इन्होंने यहाँ पे कवर किए हैं, प्रोविजनल रिफंड यहाँ पे इन्होंने कवर किए हैं। तो चलिए दोस्तों यहाँ पे तो इस तरह से हमने कंप्लीट किया refund in case of zero rated supply, okay ITC का रिफंड बहुत अच्छे से मैंने आपको समझा दिया। चलिए नेक्स्ट हम स्टार्ट करेंगे और नेक्स्ट हमारा होगा यहाँ पे क्या, तो इन्वर्टेड टैक्स स्ट्रक्चर का रिफंड कैसे मिलेगा।
हाँ, ये ये थोड़ा कॉन्सेप्ट मैं यहाँ रीड कर लेता हूँ। हमारा ZRS का जो रिफंड था, ये ZRS के रिफंड में ध्यान से सुनिएगा, the maximum time limit for claiming the refund is two year from the relevant date. RP may claim at the end of the tax period also. मतलब क्या, वैसे तो टाइम लिमिट आपके पास two years from the relevant date है, और रिलेवेंट डेट मतलब due date of furnishing return under section nine, section thirty nine in respect of such supplies. मतलब ये है कि जब आप जो मंथ का ZRS का रिफंड आ रहा है उस मंथ का जब रिटर्न की डेट फाइल करोगे, वहां से आप दो साल के अंदर कभी भी क्लेम कर सकते हो। लेकिन अगर आपको इमीडिएटली उसी टैक्स पीरियड में क्लेम करना है रिटर्न फाइल करते वक्त, तो RP may can claim at the end of any tax period. Okay, तो इन शॉर्ट यहाँ पे कि uh, जैसा कोई भी टैक्स पीरियड है तो वैसे तो एक बार फिर से जो मंथ कंप्लीट हुआ वहां से दो साल के अंदर वो कभी भी क्लेम कर सकता है, लेकिन इन बिटवीन उसके पहले अगर कोई भी टैक्स पीरियड में उसको क्लेम करना है तो क्लेम कर सकता है, उसका कोई ऐसा रिस्ट्रिक्शन नहीं है। Doctrine of unjust enrichment not applicable, application form RFD zero one, maximum refund as per formula, documents and condition, statement containing number and date of invoice along with such other notified particulars. तो ये हमने देखा ZRS का। इसके बाद हम देखेंगे इन्वर्टेड टैक्स स्ट्रक्चर। ओके, तो इन्वर्टेड टैक्स स्ट्रक्चर और उसके बाद में यहाँ पे अलग अलग केसेस में जो रिफंड होगा, तो ये जो टाइटल है रिफंड इन अदर केसेस, एक छोटा सा CTP और NRTP का मैं आपको यहाँ पे एक्सप्लेन कर देता हूँ, क्योंकि इसमें एक छोटी सी अमेंडमेंट है। और CTP और NRTP के केस में आपका रिफंड जो है, ओके, वो डायरेक्ट रिफंड इन रिटर्न है, two years from the relevant date है, और यहाँ रिलेवेंट डेट होगी, ये अमेंडमेंट है। Refund only after filing return of entire period for which registration is held, only after filing last return of CTP और NRTP। तो ये वाला पॉइंट आप थोड़ा समझ लो कि ये जो यहाँ पे CTP और NRTP के केस में जो यहाँ उन्होंने अमेंडमेंट की है कि रिफंड कब मिलेगा, दो साल के अंदर आप क्लेम कर सकते हो CTP NRTP। अब CTP और NRTP का रजिस्ट्रेशन आपको पता है टेम्पररी रजिस्ट्रेशन होता है, मे बी दस दिन पंद्रह दिन मैक्सिमम नाइन्टी डेज, उससे ज़्यादा प्लस नाइन्टी डेज ऐसा हो सकता है। तो CTP और NRTP ने अगर एडवांस में टैक्स जो दिया है वो ज़्यादा दिया होगा और उसका फाइनल टैक्स कम आ रहा होगा, तो वो सिचुएशन में उसको रिफंड मिलता है। पर रिफंड वो कब क्लेम करेगा, जब उस, उसका जो CTP NRTP का पीरियड होगा, तो उस पीरियड में जिस दिन वो लास्ट रिटर्न देगा, तो लास्ट रिटर्न के बाद दो साल में वो कभी भी क्लेम कर सकता है। जहां तक doctrine of unjust enrichment not applicable, RFD zero one और amount paid extra in advance उतना रिफंड उसको मिल जाएगा, और फाइनल रिटर्न बाय CTP और NRTP उसको देना पड़ेगा, और जिस दिन वो फाइनल रिटर्न देगा वहां से दो साल के अंदर कभी भी अपना रिफंड क्लेम कर सकता है। बेटा बाकी जो है या inverted tax structure, inverted duty structure का डिस्कशन, साथ साथ में अदर रिफंड्स और रिफंड ऑर्डर, इसमें कोई अमेंडमेंट नहीं है। तो यहाँ ये हमने रिफंड का डिस्कशन देखा।
इसके बाद में मेरी एग्जिस्टिंग जो रिकॉर्डिंग है वो अटैच होगी और उसमें मैंने पूरा एक्सप्लेन किया हुआ है inverted tax structure as well as yes जो मैंने रिकॉर्ड करके रखा हुआ है, तो वो जो है इसके बाद अटैच किया जाएगा। ठीक है, तो चलिए अब आप आ जाओ इन्वर्टेड टैक्स स्ट्रक्चर पे। जो इन्वर्टेड टैक्स स्ट्रक्चर का रिफंड कैसे क्लेम करेंगे वो फटाफट रिवाइज कर लेते हैं। तो आर यू रेडी, यस और नो? और दोस्तों आपको अगर ये रिवीजन अच्छा लगे तो आपको क्या करना है आपको पता है। चलिए
चलिए now the most important discussion, मैं चाहता हूं कि ये डिस्कशन जो है आप अच्छे से देखें क्योंकि इस बार ओके इस पे क्वेश्चन आने के चांसेस है। ठीक है, इन्वर्टेड ड्यूटी स्ट्रक्चर जिसका फॉर्मूला यहाँ पे रूल 89(5 में ओके गवर्नमेंट ने चेंज किया हुआ है, तो ये ध्यान से आप ओके uh, ये जो डिस्कशन और फार्मूला क्या चेंज हुआ है और इसके ऊपर जो भी मैंने क्वेश्चन में क्वेश्चंस दिए हैं वो भी आपने सॉल्व करके जाना है। ओके, इन्वर्टेड टैक्स स्ट्रक्चर। अब इन्वर्टेड टैक्स स्ट्रक्चर मतलब ये आपको पता है कि आपका आउटपुट टैक्स रेट जो है is lower than input tax rate. तो गवर्नमेंट अगर आपका आउटपुट टैक्स रेट 12% है और इनपुट टैक्स रेट 28% है, तो आप गुड्स का सप्लाई कर रहे होगे या सर्विस का सप्लाई कर रहे होगे, तो दोनों केस में, दोनों सप्लायर को, गुड्स के या सर्विस के, दोनों केस में आपको जो है जो भी डिफरेंस रेट है उसका आपको रिफंड गवर्नमेंट ने अलाउ किया है। इसको हम कहते हैं इन्वर्टेड टैक्स स्ट्रक्चर। चलिए कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स देख लेते हैं। आपने यहाँ पे रिफंड क्लेम जो एप्लीकेशन जाएगा आर ई जी जीरो वन में, नो डाउट आपको जनरल प्रोसीजर ये अप्लाई करनी है जो ऊपर दी गई है। अब आपका जो रिफंड क्लेम जाएगा वो within two years from the relevant date. Okay, अब रिलेवेंट डेट क्या होगी, तो रिलेवेंट डेट होगी okay due date, D by D मतलब due date of furnishing return under section 39 for the period in which such claim for refund arises. Okay, मतलब जो भी आपका जो भी मंथ का इन्वर्टेड टैक्स स्ट्रक्चर हुआ होगा, लेट्स से एग्जांपल आप मंथली रिटर्न में हो और मंथ का अगर आप इस मंथ का आपको एक डिफरेंस का रिफंड क्लेम क्रिएट करना है तो आपको इस मंथ की जो ड्यू डेट होगी, जैसे अप्रैल का ड्यू डेट ऑफ रिटर्न कब है तो 20 मई, तो 20 मई से आगे दो साल तक आप ये रिफंड क्लेम कभी भी कर सकते हो। Now register person may claim at the end of any tax period, मतलब ये end of the any tax period का मतलब क्या होता है कि जरूरी नहीं कि आपने 20 मई को ही क्लेम करना चाहिए, वो 20 मई को आप एलिजिबल हो गए कि भाई यस अगर आपको ट्वेंटी मई को क्लेम करना है तो आप क्लेम कर सकते हो, लेकिन उसके बाद में भी अगर आप अभी नहीं क्लेम कर पाए तो कभी भी दो साल के अंदर किसी भी टैक्स पीरियड के अंदर आप क्लेम कर सकते हो। डॉक्ट्रिन ऑफ अनजस्ट एनरिचमेंट यहाँ अप्लीकेबल नहीं होती है, क्यों? क्योंकि ये आपने खुद एक्स्ट्रा पे किया है, तो यहाँ doctrine of unjust enrichment prove करने की जरूरत नहीं होती है। फॉर्म आर एफ डी जीरो one होता है। Okay, maximum amount of refund कितना, तो जो नीचे मैं फॉर्मूला बताऊंगा इस फॉर्मूला से जो भी रिफंड अमाउंट निकलेगा वो आपका मैक्सिमम अमाउंट ऑफ रिफंड रहेगा। ओके, डॉक्यूमेंट्स एंड कंडीशंस, तो आपको यहाँ पे एस टी, एस टी मतलब statement, statement containing number and dates of invoice received issued during the tax period. Okay, तो ये जो है आपको डिटेल्स देनी पड़ेगी। अब इन्वर्टेड टैक्स स्ट्रक्चर में उन्होंने सिंपली फॉर्मूला क्या बोला है, ओके, और यहाँ जो फॉर्मूले में चेंजेस हुए हैं अभी रिसेंटली, वो चेंज क्या हुए हैं वो भी आपको मैं बता दूं। यहाँ पे उन्होंने कहा maximum refund equals to, okay, formula जो है turnover of inverted rated supply of goods, okay, divided by adjusted total turnover into net ITC. मतलब क्या, आपका जो नेट आईटीसी होगा <clears throat> वो नेट आईटीसी का रेशियो निकालो। अब ये नेट आईटीसी कैसे लेना है मैं आपको समझाऊंगा डिटेल में, लेकिन जो नेट आईटीसी है ओके उसका उसमें आपका इन्वर्टेड का टर्नओवर कितना है। चलो अब मैं आपको थोड़ा ये बात बता दूं, अगर आपका एक ही सप्लाई है और वो सप्लाई इन्वर्टेड है तो नो डाउट ओके यहाँ पे जो है वही आपका टर्नओवर रहेगा और वही टोटल टर्नओवर रहेगा, उसमें तो क्या है डिफरेंस का सीधा सीधा आपको रिफंड मिल जाएगा। लेकिन आपके दो तीन टाइप के टर्नओवर है, एक इन्वर्टेड वाला है, एक ज़्यादा रेट वाला टर्नओवर है, तो वो केस में इन्वर्टेड वाला टर्नओवर कितना है, okay, against your total turnover, तो जो इन्वर्टेड वाला टर्नओवर होगा against your total turnover into net ITC, ये आपका प्रोपोर्शनेट अमाउंट निकालना पड़ेगा, minus minus tax payable on such inverted rated supply of goods and services. हाँ, गवर्नमेंट क्या कहती है कि आपने रेशियो निकाल लिया कि भाई आपके टोटल इसमें इन्वर्टेड कितना है, तो उसका इनटू नेट आईटीसी, तो उतना प्रोपोर्शनेट नेट आईटीसी का अमाउंट निकल गया, माइनस जो इन्वर्टेड पे आप टैक्स दोगे, मे बी जो भी लोअर रेट से दोगे फाइव परसेंट ट्वेल्व परसेंट, उतना माइनस करो, यहां तक तो ठीक हो गया। लेकिन अब उन्होंने ये फॉर्मूला में एडिशन किया है, और ये फॉर्मूला में एडिशन ये किया है, अगर आपने अमेंडमेंट देख लिया होगा तो अमेंडमेंट में मैंने बहुत अच्छे समझा है। ओके, तो यहाँ पे ये फॉर्मूला में एडिशन क्या किया है, तो ये फॉर्मूला में एडिशन उन्होंने ये किया है कि into net ITC divided by ITC availed on input and input services. मतलब क्या कि जब आप ये माइनस करोगे तो अब जो है जितना इन्वर्टेड टैक्स स्ट्रक्चर का टैक्स होगा पूरा माइनस नहीं होगा। माइनस करते वक्त भी सुनना मेरी बात ध्यान से, माइनस करते वक्त भी आपका into net ITC divided by ITC on input and input services, यानी आपका माइनस करते वक्त ओके रेशियो में ही माइनस होगा आपका जो नेट आईटीसी है डिवाइडेड बाय आपका आई और आईएस का टोटल आईटीसी। ओके, ये फॉर्मूला क्या कहता है थोड़ा मैं आपको समझा देता हूँ। देखो यहाँ पे सबसे पहले तो नेट आईटीसी लेते वक्त, ओके नेट आईटीसी लेते वक्त यहाँ सिर्फ इनपुट का ही नेट आईटीसी आपको लेना है, इनपुट सर्विस का नहीं लेना है। मतलब आपको जो इन्वर्टेड टैक्स स्ट्रक्चर में रिफंड मिलेगा वो सिर्फ इनपुट्स इनपुट्स में, हाँ ख्याल रहे, सिर्फ इनपुट्स और इनपुट्स के रेट ज्यादा होगे तो उसका ही मिलेगा। अगर आपने कोई इनपुट सर्विस खरीदी होगी, कैपिटल गुड्स खरीदा होगा तो उसका आईटीसी कंसीडर नहीं किया जाएगा। इसलिए what is the difference between zero rated supply of goods में और इन्वर्टेड टैक्स स्ट्रक्चर में? Zero rated supply of goods के केस में बेटा आपको जो रिफंड है आई प्लस आई एस का मिलता है। तो इन्वर्टेड टैक्स स्ट्रक्चर में एक बार फिर से ध्यान रखें, इन्वर्टेड टैक्स स्ट्रक्चर में सिर्फ इनपुट का ही आपको आईटीसी का रिफंड मिलता है। दूसरी बात आपको बता दूं, अगर eighty nine four A four B का कोई आपने रिफंड क्लेम किए होगे तो वो डिडक्ट हो जाएगा और आपका नेट आईटीसी आएगा। इसलिए अगर आप फॉर्मूला देखोगे तो ये नेट आईटीसी में सिर्फ इनपुट का ही है, divided by okay ITC avail on input and input services. मतलब क्या, जब आप माइनस करोगे तो यह माइनस पूरा डिडक्ट नहीं होगा, ये जो माइनस होगा ओके वो नेट आईटीसी मतलब इनपुट का ITC divided by total I plus ITC, वो रेशियो में ही माइनस किया जाएगा। ओके, तो ये जो है यहाँ पे बाकी एडजस्टेड टोटल टर्नओवर की डेफिनेशन वही जो हमने जीरो रेटेड सप्लाई के लिए देखा, ओके, और रिलेवेंट पीरियड है ना वो, तो इसमें बस इतना यहाँ पे इन्होंने ऐड किया है। अब देखो यहाँ क्या हो जाता है, जब आप नेट आईटीसी लेते हो तो नेट आईटीसी लेते वक्त आपने जो भी इनपुट्स खरीदे होंगे, ओके, यहाँ एक क्लैरिफिकेशन आया है और वो क्लैरिफिकेशन नीचे मैंने दिए हुए हैं, ओके, और वो क्लैरिफिकेशन है कि नेट आईटीसी मतलब whatever the total ITC of inputs you have taken. मतलब हो सकता है कि ऐसा इनपुट हो जो हाई रेट का हो, ऐसा इनपुट हो जो इक्वल रेट का हो, ऐसा इनपुट हो जो आ, आ, यहाँ पे लो रेट का हो, व्हाट एवर इट में भी, ओके, जितना भी इनपुट लिया होगा सबका आपको आईटीसी लेना है। नीचे मैंने यहाँ पे नेट आईटीसी के बारे में क्लैरिफिकेशन दिया है, या आप रीड कर सकते हो। तो यहाँ पे जो भी आपने प्रोक्योर किया है, ओके, फाइव पर, जैसे यहाँ पे देखा जाए तो इनपुट ए पाँच परसेंट वाला, इनपुट बी एटीन परसेंट वाला, तो ये जो आपने टोटल, ओके, वो इनपुट ज़्यादा रेट वाला हो कम रेट वाला, टोटल आईटीसी आपको ले लेना है। Okay, for calculation of net ITC, ये बात का आप ख्याल रहे तो ही तो हम उसमें से रेशियो निकाल सकते हैं। तो हम नेट आईटीसी और आई प्लस आईएस का भी आईटीसी आपको कंसीडर करना है। अब, अब ये आई प्लस आई एस का आईसीटी क्यों कंसीडर करना है, क्योंकि फॉर्मूला में जब आप माइनस करते हो अमाउंट तो माइनस में से अब पूरा माइनस नहीं होगा, इस रेशियो में आपका माइनस किया जाएगा, ठीक है। तो ऐसे सिचुएशन में देखो यहाँ एक मैंने प्रॉब्लम दिया हुआ है और ये बिल्कुल बहुत इंपॉर्टेंट प्रोविजन है इन्वर्टेड टैक्स स्ट्रक्चर का, जो यहाँ पे फॉर्मूला है वो आप अच्छे से ध्यान रख के जाना। और ये जो क्वेश्चन है मैं तो यहाँ सॉल्व करवा ही रहा हूँ, प्लस आप ओके क्वेश्चनर में जो क्वेश्चन दिए हैं ओके उसको भी अच्छे से देख के आपको जाना है। Is it clear? Okay, so देखिए यहाँ पे ओके, ये जो क्वेश्चन है, J and company registered supplier under GST is engaged in weaving yarn into fabrics and provided the following information. Okay, nature of various intrastate supplies during the April 2021, value of supply and etc. Outward supply of fabrics जो टैक्स रेट 2.5% ईच यानी 5% दिया है और वो okay 30 lakhs. Inward supply of rayon yarn और वो इनवर्ड सप्लाई जो लिया है वो 6% ईच यानी 12% और ये जो थे 5% यानी इनपुट रेट जो है ओके, यहाँ पे इनपुट का इनपुट का जो रेट है वो ज़्यादा है और आउटपुट का रेट कम है। ओके, ये इनपुट सर्विसेज भी यूज़ कर रहे हैं, तो अगर इनपुट सर्विसेज यूज़ कर रहे हैं तो यहाँ पे वो भी जगह तक देखा जाए तो इनपुट सर्विसेज 5% वाला सर्विसेज यूज़ कर रहे हैं और inward supply of machinery capital goods भी है, लेकिन ख्याल रहे। ओके, सबसे पहले मैं निकालूंगा नेट आईटीसी। नेट आईटीसी लेते वक्त जो है मैं सिर्फ इनपुट का लूंगा यानी 24 लैक्स, 24 लैक्स का 12%, ओके, तो 24 लैक्स का 12% यानी 2,88,000, ओके, ये मेरी अमाउंट होगी। ओके, ये मेरा नेट आईटीसी होगा। उसके बाद में अब मेरे मुझे फॉर्मूला क्या चाहिए, नेट आईटीसी तो आ गया, उसमें अब मुझे चाहिए कि turnover, okay, turnover of.
हाँ, turnover of inverted tax structure. अब इन्वर्टेड टैक्स स्ट्रक्चर का टर्नओवर कितना है बेटा? 24 लैक्स। तो turnover of inverted tax structure, एक minute, sorry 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 sorry, turnover of inverted tax structure कितना है? तो मेरा 30 लैक्स है। ओके, जो मेरा आउटवर्ड सप्लाई है, तो turnover of inverted tax structure मैंने थर्टी, 30 लैक्स ले लिया। Okay, divided by total adjusted turnover. अब टोटल एडजस्टेड टर्नओवर मेरा ओके जहां तक है उतना ही रहेगा, थर्टी लैक्स ही रहेगा, क्योंकि एक ही मेरा सप्लाई है, 30 लैक्स ही रहेगा। हो सकता है आपकी डोमेस्टिक सप्लाई हो तो वो केस में बदल जाएगा, लेकिन चलो यहाँ पे टोटल एडजस्टेड टर्नओवर भी उतना ही रहेगा और वो है यहाँ पे 30 लैक्स। बाकी तो तीनों इनपुट की परचेसेस है। तो यहाँ पे जहां तक देखा जाए तो देखो इन्वर्टेड टैक्स स्ट्रक्चर यानी हमारा net ITC, okay, inverted tax structure का turnover divide by total adjusted turnover, okay, ये जो रेशियो निकल गया into net ITC minus minus जो टैक्स आएगा मेरा इन्वर्टेड टैक्स स्ट्रक्चर का, तो इन्वर्टेड टैक्स स्ट्रक्चर का टर्नओवर कितना है? 30 लाख, उसका जो टैक्स है 5% 1,50,000, तो ये 1,50,000, ओके इनटू, हाँ अब ये बहुत इंपॉर्टेंट है, इनटू आपको अब पूरा माइनस नहीं करना है, इनटू आपका जो नेट आईटीसी है यानी 24 lakhs divided by I plus I S, यानी आई प्लस I S यानी कितना हो गया, ओके 2,88,000, हाँ इनटू नेट आईटीसी और आई प्लस I S का आईटीसी, तो निकालो आई प्लस I S का आईटीसी, तो आई प्लस I S का आईटीसी आपका जो आता है वो अराउंड 3,08,000 आता है, तो आई प्लस I S का आईटीसी 3,08,000 यहाँ पे आएगा। ओके, तो ये जो है बेटा net ITC divided by I plus I S का आईटीसी, इस रेशियो में अमाउंट डिडक्ट किया जाएगा। तो इस रेशियो में यहाँ पे, सॉरी बेटा, इस रेशियो में यहाँ पे हम अमाउंट डिडक्ट करेंगे, हम्म, इस रेशियो में वो अमाउंट डिडक्ट किया जाएगा, तो आपका जो रिफंड आएगा 1,47,000 आएगा। तो ये प्रॉब्लम आपने केयरफुली देखना है, इससे रिलेटेड और कुछ प्रॉब्लम्स आपको सॉल्व करने मिले तो जरूर सॉल्व करना है with this new formula. Okay, यहाँ पे चलिए एक इंपॉर्टेंट बात जो इसमें आपको याद रखनी है वो ये है कि कुछ गुड्स के केस में आपको, अ, इन्वर्टेड टैक्स स्ट्रक्चर के रिफंड नहीं मिलते हैं। वो कौन से गुड्स हैं? ओके, वुवन फैब्रिक्स होगा, नीटेड कोटेड फैब्रिक्स होगा, रेल लोकोमोटिव्स होगा तो नहीं मिलते हैं। ओके, अ, अल्सो कंस्ट्रक्शन इंडस्ट्री होगी, कंस्ट्रक्शन सेक्टर में अगर कंस्ट्रक्शन सर्विस वगैरह होगी तो वो केस में भी आपको, अ, रिवर्स, अ, इन्वर्टेड टैक्स स्ट्रक्चर के आईटीसी के रिफंड नहीं मिलते हैं। साथ साथ में आपने ये वाला सर्कुलर अच्छे से पढ़ के जाना है। ये वाला सर्कुलर क्या कहता है? ओके, यहाँ पे मैं थोड़ा एक्सप्लेन कर देता हूँ। ये कहता है कि अगर आपका supply outward supply nil rate होगा या एग्जम्प्टेड होगा, I repeat, outward supply nil rated होगा या एग्जम्प्ट होगा तो वो इन्वर्टेड टैक्स स्ट्रक्चर के लिए कंसीडर नहीं होगा, क्योंकि वो तो नील रेट है और एग्जम्प्टेड है। लेकिन अगर आपका आउटवर्ड सप्लाई कंसेशनल रेट होगा, नील नहीं है, कंसेशनल रेट है, क्योंकि गवर्नमेंट ने पार्टली एग्जम्पशन दिया होगा या कंसेशन दिए होंगे, तो अगर आपका कंसेशनल नोटिफिकेशन होगा और नील नहीं है, एग्जाम नहीं है, कंसेशनल है, तो कंसेशनल होगा तो वो केस में वो इन्वर्टेड टैक्स स्ट्रक्चर के लिए कंसीडर किया जाएगा। वो वो नील और फुल्ली एग्जाम नहीं होना चाहिए। वो अगर कंसेशनल होगा जिसकी वजह से आपको टैक्स पेबल है। सर कंसेशनल का मतलब क्या कि अगर आपका रेट ट्वेल्व परसेंट है और आपको गवर्नमेंट ने फिफ्टी परसेंट एग्जम्पशन दिया है, कंसेशन दी है, तो सिक्स परसेंट है, मतलब आप कुछ दे रहे हो, अगर दे रहे हो तो वो इन्वर्टेड टैक्स स्ट्रक्चर के लिए कंसिडर किया जाएगा। दूसरी बात, अगर आपका सेम गुड्स रहा, एक और बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट, आपका सेम गुड्स रहा, सेम गुड्स रहा मतलब क्या, एक ट्रेडर है, ट्रेडर ने गुड्स खरीदा, ओके, खरीदते वक्त बारह परसेंट और बेचते वक्त वो गुड्स का रेट आ, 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 वो गुड्स का रेट हो गया सिक्स परसेंट, सेम गुड्स का रेट होगा तो आपको इन्वर्टेड टैक्स स्ट्रक्चर का रिफंड नहीं मिलता है क्योंकि गुड्स सेम है। ओके, तो आउटपुट आपका बीइंग सेम होगा, ओके, तो वो सिचुएशन में रेट कम हो जाता है फ्यूचर में, तो आपको इन्वर्टेड टैक्स स्ट्रक्चर के रिफंड नहीं मिलते। लेकिन वो अगर रेट कम हुआ होगा because of concession, I repeat because of concession, government ने उसके ऊपर कंसेशन दिए होंगे और स्पेशल बेनिफिट दिए होंगे और उसके वजह से कम हुआ होगा, तो फिर आपको यहाँ पे रिफंड मिल सकते हैं। इन सिंपल वर्ड, अगर आपका आउटवर्ड सप्लाई ओके नील रेट होगा तो इन्वर्टेड टैक्स स्ट्रक्चर में रिफंड नहीं मिलेंगे, वोनली एग्जाम्प्ट होगा तो इन्वर्टेड टैक्स स्ट्रक्चर में रिफंड नहीं मिलेंगे। अगर सेम गुड्स खरीदते वक्त अलग रेट है और बेचते वक्त आ, आ, कम रेट है तो इन्वर्टेड टैक्स स्ट्रक्चर का रिफंड नहीं मिलेगा। लेकिन ओके, लेकिन ध्यान रहे यहाँ पे कि अगर आपका सेम गुड्स आप सेल कर रहे हो और कंसेशन दिया होगा गवर्नमेंट ने, तो वो सिचुएशन में आपको इन्वर्टेड टैक्स स्ट्रक्चर की केस मानी जाएगी और वो केस में रिफंड दे दिया जाएगा। तो ये कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हमने इन्वर्टेड टैक्स स्ट्रक्चर से रिलेटेड देखे। ओके, चलिए नेक्स्ट बेटा आते हैं refund. Refund in case of UIN, unique identification number, it is covered by rule 95। अगर आप देखोगे तो ये रूल 95 में कवर्ड है। तो जनरली क्या होता है बेटा यहाँ पे कि uh, कुछ नोटिफाइड इंस्टीट्यूट है जैसे जिनको यूआईएन लेना पड़ता है, जिनके लिए रजिस्ट्रेशन नहीं होता है, जैसे any specialised agency of United Nation organisation, multilateral financial institution, consulate और एम्बेसी ऑफिस और any other person notified by the commissioner, जिसमें कैंटीन स्टोर डिपार्टमेंट ये जो है ये नोटिफाइड पर्सन है ओके बाय द कमिश्नर. तो इन लोगों को जो है बेटा यहाँ पे यूनिक आइडेंटिफिकेशन नंबर मिलता है। चलिए, तो अब ये जो यूनिक आइडेंटिफिकेशन नंबर मिलता है तो जो भी इनको सप्लाई करेगा, any supplies made to okay United Nation bodies और एम्बेसीज, तो ये क्या करते हैं कि जो भी सप्लाई आएगा तो सप्लायर तो जीएसटी लगा देता है, सप्लायर जीएसटी लगा देता है और गवर्नमेंट को पे कर देता है, लेकिन ये जो लोग परचेस करते हैं तो इनको परचेस का रिफंड मिलता है, जिसके लिए इनके पास यूनिक आइडेंटिफिकेशन नंबर होता है। और ये रिफंड जो है टाइम लिमिट कितना दिया गया है, तो टाइम लिमिट ओके क्लेम कर सकते हैं विद इन टू ईयर्स। यहाँ करेक्शन कर लेना, और यहाँ पे डाल देना विद इन टू ईयर्स। अब 18 मंथ्स नहीं है, विद इन टू ईयर्स। ओके, तो वो एप्लीकेशन कर सकते हैं within two years from the last day of the quarter in which supply was received. समझ लो ओके मुझे सप्लाई मिला अप्रैल में, तो मेरा क्वार्टर कौन सा है, अप्रैल मई जून, तो जो 30 जून होगा वहां से दो साल के अंदर मैं कभी भी एप्लीकेशन कर सकता हूँ। ओके, ये तो रही बेटा टाइम लिमिट। उसके बाद में ओके डॉक्यूमेंटेशन क्या हो गए, उसके बाद नेक्स्ट कंडीशंस क्या होगी रिफंड की, तो ये सब आप रीड कर सकते हो। तो यहाँ पे यूनाइटेड नेशंस और इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशन स्पेशली जिनके पास यू आई एन होता है, how to claim the refund, मैंने डिटेल्स यहाँ पे दिया हुआ है। उसके बाद में नेक्स्ट बेटा रिफंड की केस है रिफंड टू टूरिस्ट। बाकी तो हमने वो सारे ऊपर इंपॉर्टेंट रिफंड के प्रोविजंस देख लिए। हाँ, अब देखो बेटा जो भी रिफंड की प्रोविजंस बाकी है, जैसे टूरिस्ट होगा, अगर कोई टूरिस्ट होगा तो वो भी यहाँ पे आईजीएसटी की रिफंड क्लेम कर सकता है अगर वो इंडिया के बाहर जा रहा होगा तो, तो वो मैंने यहाँ पे दिया है। अगर आप नेक्स्ट पेज पे आओगे तो ई कैश लेजर का refund, very important, e cash ledger का रिफंड, तो ई कैश लेजर का रिफंड आप क्लेम कर सकते हो within two years from the date of payment of tax. और ये रिफंड जो है आप अपने G S T R three B में जो आपका रिटर्न का रिटर्न का फॉर्म है उसमें ही क्लेम कर सकते हो। लेकिन फिलहाल ओके अभी तो कॉमन पोर्टल पे प्रोसीजर आर एफ डी जीरो वन में है, लेकिन लॉ ये कहता है कि आपकी रिटर्न जो है रिटर्न में ही आप इलेक्ट्रॉनिक कैश लेजर का रिफंड क्लेम कर सकते हो। उसके बाद में यहाँ पे doctrine of unjust enrichment, application form, application form क्या होगा, अमाउंट ऑफ रिफंड, तो जो भी एक्सेस बैलेंस होगा आपका इलेक्ट्रॉनिक कैश लेजर में। लेकिन बेटा मैं uh, एक बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट ये बताना चाहूँगा कि यहाँ पे ये जो टू इयर्स है, ये टू ईयर यहाँ काट दो, okay two years from the relevant date ये काट दो, क्योंकि सीबीआईसी क्लैरिफिकेशन आ चुका है और वो सीबीआईसी क्लैरिफिकेशन ये आ चुका है कि अगर कैश लेजर का रिफंड होगा तो वहां टाइम लिमिट अप्लीकेबल नहीं है, वो रिफंड आप कभी भी क्लेम कर सकते हो, उसकी कोई भी टाइम लिमिट नहीं है, आप सेम मंथ में क्लेम कर सकते हो या बाद में कभी भी क्लेम कर सकते हो। साथ साथ में जो टीडीएस और टीसीएस आपके कैश लेजर में जमा होता है ओके, तो उसका भी आप रिफंड क्लेम कर सकते हो, इसलिए ये टू ईयर्स यहाँ से आप ओके कट कर देना। उसके बाद में नेक्स्ट ई कैश लेजर का रिफंड स्पेशली सीटीपी और एनआरटीपी को भी रिफंड मिलता है, क्योंकि उन्होंने प्रोविजनल बेसिस पे जो टैक्स पे किया होगा एस्टिमेटेड लायबिलिटी पे, वो अगर यहाँ पे ज़्यादा पे कर दिया होगा तो वो भी रिफंड क्लेम कर सकते हैं सीटीपी और एनआरटीपी। उसके बाद में कोर्ट के ऑर्डर पे रिफंड जो होगा, देन प्रोविजनल असेसमेंट के बाद जब फाइनल असेसमेंट होगा तो वहां से दो साल के अंदर आप रिफंड क्लेम कर सकते हो। और रॉन्ग पेमेंट ऑफ टैक्स, मतलब आपने रॉन्ग हेड में पे किया होगा, जैसे आईजीएसटी पे करना था और आपने सीजीएसटी एसजीएसटी पे कर दिया, या आपने सीजीएसटी एसजीएसटी पे करना था और आईजीएसटी पे कर दिया, तो जो आपको रिफंड मिलेंगे वो रॉन्ग हेड ऑफ टैक्स का भी आपको जनरल प्रोसीजर से विद इन टू ईयर्स यहाँ पर रिफंड मिलेंगे। और आपने एक्सेस पे कर दिया होगा तो वो रिफंड सप्लायर को या बायर को, दोनों में से किसी को भी वो रिफंड मिल सकता है। उसके बाद में यहाँ पे ऑर्डर ऑफ रिफंड, ओके, तो ये मैंने जनरल प्रोसीजर में ऊपर एक्सप्लेन किया ही था कि ऑर्डर क्या होती है, R F D zero five क्या होता है, R F D zero six क्या होता है, तो ये आप रीड कर सकते हो regarding to order of refund. और interest, interest on delay refund, तो जहाँ तक है अगर आपने सिक्सटी डेज के अंदर, ओके आई रिपीट, अगर आपने सिक्सटी डेज के अंदर गवर्नमेंट ने रिफंड आपको नहीं दिया तो गवर्नमेंट आपको सिक्स परसेंट पर एनम से रिफंड देगी और वो सिक्सटी वन डे से देगी।
और अगर अपील या कोई प्रोसीडिंग की वजह से रिफंड मिल रहा है तो आपको 9% पर एनम से आपको ये रिफंड दिया जाएगा। तो ये सारा था इंटरेस्ट ऑन डिले रिफंड। तो in this way we have completed बेटा this important topic refund. Most of the provisions मैंने इसमें कवर कर ली है। आई होप आप ये, आपने ये सेशन एंजॉय किया होगा। ये सेशन मैंने यहाँ जैसे पार्ट पार्ट में रिकॉर्ड किया और आपको मैंने कंबाइन करके दे दिया, तो रिफंड चैप्टर की आपकी बहुत अच्छे से रिवीजन हुई होगी। और आपको अगर ये सेशन अच्छा लगे तो लाइक जरूर कीजिएगा और अपनी कमेंट जरूर दीजिएगा। तो चलिए दोस्तों, यहाँ हमारा टॉपिक एंड होता है और वो था रिफंड।